Doctor Ram Manohar Lohia Awadh University BEd. जब बात b.Ed की पढ़ाई की आती है तो सबसे बड़ा सवाल विद्यार्थियों के सामने ये आता है कि हम बुक्स कौन सा खरीदें, क्या हम टेक्स्ट बुक खरीदें, क्या हम गाइड खरीदें या फिर सीरीज खरीदें, वो कौन से स्टडी स्टडी मटेरियल का इस्तेमाल करें जिससे पढ़ाई भी अच्छी हो जाए और मार्क्स भी अच्छे आ जाए। तो चाहे b.Ed फर्स्ट ईयर की बात करें या बात करें b.Ed second year में कि आपको कौन सा बुक खरीदना है, कौन सा बुक आपके लिए बेस्ट है। देखिए समस्या ये है कि बहुत तरीके बुक्स हैं, बहुत तरीके की सीरीज अवेलेबल है, कौन सा बुक आपके लिए बेस्ट होगा ये चूज करना थोड़ी सी मुश्किल काम है और आपके पास ना ही इतना टाइम है ना ही इतना पैसा कि सारे सीरीज को एक साथ खरीद के उसको पढ़ा जा जाए, या फिर किताब वाले स्टेशनरी वाले इतना अलाउ भी नहीं करते हैं आपको कि सारी किताबें लेके समझे उसके बाद आप चीज़ें किताबों को परचेज करें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्या कि b.Ed में कितने स्टडी मटेरियल्स अवेलेबल हैं, कितनी किताबें अवेलेबल हैं आपके पढ़ने के लिए। तो जब बात किताबों की करें तो सबसे पहला नाम आता है कि टेक्स्ट बुक। एक टेक्स्ट बुक होता है, मेरे पास टेक्स्ट बुक है, I would like to show you guys. तो ये जो टेक्स्ट बुक है ना, इस टेक्स्ट बुक आता है, इसमें दो पब्लिकेशंस होते हैं। कौन सा? सबसे पहला पब्लिकेशन है अग्रवाल पब्लिकेशन और आपका दूसरा पब्लिकेशन है आर लाल पब्लिकेशन। तो ये दो टेक्स्ट बुक प्रमुखतः काफ़ी फेमस है और मुख्यतः काफ़ी अच्छी हैं। तो ये दो टेक्स्ट बुक की बात हो गई। अब बात आती है गाइड की। तो गाइड में जो सबसे ज़्यादा मुख्यतः फेमस है और जो सबसे ज़्यादा बच्चे प्रेफर करते हैं वो है ज्ञानोदय। ज्ञानोदय गाइड है, ठीक है। अब बात करते हैं सीरीज की। तो सीरीज में जो मुख्यतः फेमस है, प्रसिद्ध है, वो है अवध सीरीज। अवध सीरीज के अलावा आपके पास जो सीरीज दूसरा है वो है आर के सीरीज, और आर के सीरीज के अलावा जो तीसरा सीरीज है वो है विवेक सीरीज। चूंकि विवेक सीरीज मेरे पास नहीं है तो मुख्यतः ये तीन सीरीज मौजूद है। और गाइड की बात करें तो आपके लिए ज्ञानोदय मौजूद है, और अगर टेक्स्ट बुक की बात करें तो दो टेक्स्ट बुक मुख्यतः वो अग्रवाल पब्लिकेशन और आर लाल पब्लिकेशन की बुक है। और एक और सीरीज जो बहुत ज़्यादा फेमस है specially for the English medium student, and that is what, that is the Surya series, ठीक है। तो ये टोटल ओवरऑल बुक्स हैं, स्टडी मटेरियल है जो आपके b.Ed first year as well as b.Ed second year के लिए अवेलेबल है। अब बात करते हैं कि इस बुक्स में इसकी बुक्स की लिखावट कैसी है, बुक्स कैसा है, पेजेस कितने हैं और कौन सा बुक आपको प्रेफर करना है। तो आइए वन बाय वन करके इस पूरे बुक को समझते हैं। दोस्तों बुक को समझने से पहले मैं एक चीज और जरूरी समझता हूं कि पहले हम अपने आप को समझ जाएं। मतलब जो विद्यार्थी बुक खरीदने का सोच रहा है, जो विद्यार्थी बुक खरीदने का प्लान कर रहा है, पहले उनको समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। मुझे आपको समझना बहुत जरूरी है कि आप बुक खरीदना चाहते हैं, किस पर्पज से खरीदना चाहते हैं और अपना कितना समय दे सकते हैं किताब को, उस हिसाब से आपको बुक रिकमेंड किया जाएगा। तो देखिए इस बात से कोई इनकार नहीं किया, किया कर सकता कि b.Ed करने वाले बच्चे अपने डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा व्यस्त रहते हैं, उनके और भी बहुत सारे काम रहते हैं। तो इसी सारी चीज़ को देखते हुए मैंने विद्यार्थियों को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है। तीन कैटेगरी में बड़ा मजा आएगा। और आप हमें बताइए कि आप कहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं, आप किस क्लास में आएंगे, किस कैटेगरी में आएंगे, फिर मैं आपको बताऊंगा कि आपको बुक कौन सी खरीदनी है। तो देखिए जो सब जो सबसे पहली कैटेगरी है वो उन बिजी लोगों के लिए। तो सबसे पहले कि अगर आप किसी प्राइवेट जॉब में काम करते हैं, किसी प्राइवेट कंपनी में जॉब करते हैं, या फिर आप कहीं किसी स्कूल में पढ़ाते हैं, या फिर आप कहीं ट्यूशन पढ़ाते हैं, या फिर आप किसी दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं और बहुत ही रिस्पेक्ट के साथ, even I would like to salute those girls, those who are really housewife. एक हाउस वाइफ होने के साथ ही साथ अगर वो b.Ed कर रही हैं तो ये जो लोग हैं, या फिर वो लड़कियां जिनके पास घर की काफ़ी ज़्यादा जिम्मेदारी होती है, या फिर वो लड़के जिनके पास घर की काफ़ी जिम्मेदारी होती है, जैसे मार्केटिंग से लेके खेती से लेके हर एक चीज़ उनके पास जिम्मेदारी होती है, तो ये वो लोग हैं जो काफ़ी अपनी लाइफ में बिजी रहते हैं। मुझे नहीं लगता कि ये बहुत ज़्यादा टाइम स्टडी को दे पाएंगे, इस किताब को दे पाएंगे, या फिर दे भी सकते हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये वो लोग हैं जो बहुत ज़्यादा अपनी पर्सनल लाइफ में या फिर अपने स्टडी के लिए या फिर जॉब के लिए या फिर किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं। तो ये इनको हम एक, एक कैटेगरी में रखते हैं, ग्रुप ए में रखते हैं। अब बात करते हैं दूसरे ग्रुप की। दूसरा जो ग्रुप है वो इनसे ज़्यादा बिजी रहता है। वो बिजी कहाँ रहता है? दिन भर बाइक लेके घूमने में, मोबाइल चलाने में, रील्स देखने में, गेम खेलने में और इन चीज़ में ये उनसे ज़्यादा बिजी रहता है, लेकिन कोई काम नहीं रहता। तो इनको डिवाइड, इनको रखते हैं, अ, ग्रुप बी में। अब एक और ग्रुप डिवाइड करते हैं, वो है ग्रुप सी। ग्रुप सी में उन बच्चों को रखते हैं जो कि you know घर के लाडले होते हैं, उनको मतलब ज़्यादा काम नहीं होता, घर वालों की तरफ से बस ये कहा जाता है कि तुम पढ़ो, तुम्हारा जो कुछ भी होगा हम पढ़ाएंगे, हम देंगे, ये करेंगे, जिनका मेन पर्पस ही पढ़ाई होता है और पढ़ाई के अलावा बहुत ज़्यादा समय नहीं दे पाते हैं। हमें बहुत ज़्यादा फोर्स नहीं किया जाता उनको, क्योंकि हो सकता है उनके बड़े भाई हैं, हो सकता है उनके अंकल हैं, उनके फैमिली मेम्बर्स हैं जो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाती है, वो बिल्कुल फ्री है पढ़ने के लिए। तो ये टोटल तीन कैटेगरी मैंने डिवाइड किया, ठीक है। अब आप किस कैटेगरी में एग्जिस्ट करते हैं आप स्वयं जान सकते हैं, if you don't mind आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। अब देखिए, आप जब अपने आप को जान गए फिर आप बुक को समझिए। तो सब बात आती है तो दो बुक जो मुख्यतः फेमस हैं वो है अग्रवाल पब्लिकेशन और आर लाल पब्लिकेशन। तो ये बुक, चूंकि आप जब बुक खरीदेंगे एग्जाम्पल्स के तौर पे, जैसे ये है method of teaching physical science, चलिए मैं एग्जांपल लेता हूं इसकी। ये है, अ, नॉलेज एंड करिकुलम, ज्ञान एवं पाठ्यक्रम, ये b.Ed फर्स्ट ईयर के की पहली बुक है, पेपर वन है, ठीक है। तो जब इस बुक की बात करेंगे तो ये जो बुक है वो जनरली अवध विश्वविद्यालयों के लिए नहीं बनाया गया है। ज्ञान एवं पाठ्यक्रम जब आप बुक खरीदेंगे तो इसमें जो भी चीज़ें हैं ना, चाहे वो आपको पढ़ना है, चाहे वो गोरखपुर यूनिवर्सिटी वालों को पढ़ना है, चाहे वो रज्जू भैया प्रोफ-, अ, विश्वविद्यालय वालों को पढ़ना है, चाहे वो बुंदेलखंड वालों को पढ़ना है, जो भी ज्ञान एवं पाठ्यक्रम से संबंधित चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें इस बुक में मिलेंगी। आपके सिलेबस से ज़्यादा चीज़ें इस बुक्स में मिलेंगी। तो ये काफ़ी, अ, काफ़ी ज़्यादा इसमें चीज़ें कंटेंट रखती हैं। आपके सिलेबस तो इसमें रहेगा रहेगा, इसके अलावा आपके सिलेबस के अलावा भी चीज़ें रहेंगी। तो जो भी ये टेक्स्ट बुक है वो टेक्स्ट बुक पढ़ना आसान नहीं होता। मोस्टली लोग टेक्स्ट बुक खरीद लेते हैं लेकिन अपना समय नहीं दे पाते हैं इस टेक्स्ट बुक को पढ़ने के लिए। तो अगर आपके पास रियली इनफ टाइम है, स्पेशली जो ग्रुप सी में बिलोंग करते हैं, जिनके पास केवल काम ही रहता है कि पढ़ना, बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, वो लोग इस बुक को खरीद सकते हैं, मुश्किल है, ठीक है। तो ये हो गई बात टेक्स्ट बुक की। टेक्स्ट बुक में आपके सिलेबस के अलावा भी चीज़ें होती हैं, आपको इसमें खोज के पढ़ना पड़ेगा कि क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है, ठीक है। तो ये बात हो गई टेक्स्ट बुक की। तो जिसके पास है रियली टाइम वो खरीद सकते हैं, और जिसके पास टाइम नहीं है तो I don't recommend to buy text book. By the way, text book पढ़ने का अपना अलग ही मजा होता है, टेक्स्ट बुक से चीज़ें और ज़्यादा क्लियर होती हैं और टेक्स्ट बुक का अपना अलग ही भाई मज़ा है, वही चीज़ है ना टेक्स्ट बुक में, बहुत अच्छी बात है। अब बात करते हैं दूसरी चीज़ की। दूसरा क्या है दोस्तों? दूसरा है आपका गाइड, ठीक है। अब देखिए, वो लोग जिनके पास टाइम है या नहीं है, ठीक है, तो जो एक मिनट, जो ये बुक खरीद रहे हैं वो तो ज्ञा-, ज्ञानोदय ना खरीदें, सिंपल सी बात है। जो बुक खरीद रहे हैं वो ज्ञानोदय ना खरीदें, ठीक है। हाँ, लेकिन जो बुक नहीं खरीद रहे हैं और वो सच में पढ़ाई को लेकर टाइम देना चाहते हैं, मैं उनसे कहूँगा कि वो ज्ञानोदय खरीदें। ज्ञानोदय क्यों खरीदें? क्योंकि गा-, ज्ञानोदय में बुक से कम लेकिन सीरीज से ज़्यादा जो भी आपकी ज़रूरत की चीज़ें हैं ना, वो सारी ज्ञानोदय में मिलेंगी और ज्ञानोदय में सवाल करके मिलेगा। जैसे बुक्स में आपको चैप्टर करके मिलता है, लेकिन इसमें जो है ना वो क्वेश्चंस बना के दिए गए होंगे, जैसे कि पाठ्यक्रम से क्या समझते हैं, पाठ्यक्रम की विशेषताएं क्या है, तो ऐसे सवाल बना के ज्ञानोदय में दिया जाता है। और ये जो फर्स्ट ईयर का, सॉरी, ये सेकेंड ईयर का ज्ञानोदय है, तो सेकेंड ईयर का जो ज्ञानोदय है तो तीनों यूनिट, सॉरी, तीनों चैप्टर करके दिया गया है। आप एक ही ज्ञानोदय में सेकेंड ईयर की सारी, अ, आपके तीनों यूनिट हैं, नॉट तीनों यूनिट, तीनों सब्जेक्ट्स हैं, और तीनों सब्जेक्ट्स में ऑलमोस्ट दो दो सौ पेजेस के हैं। 200 पेज का एक सब्जेक्ट, 200 पेज का एक सब्जेक्ट, 200 पेज का एक सब्जेक्ट, ऑलमोस्ट, ठीक है, ऑलमोस्ट की बात कर रहे हैं। तो आपके एक ज्ञानोदय में b.Ed second year के तीनों सब्जेक्ट्स हैं, और फर्स्ट ईयर की बात करें तो ज्ञानोदय में आपके जो कॉमन सब्जेक्ट्स हैं ना, जैसे कि, अ, ज्ञान एवं पाठ्यक्रम, दूसरा साइकोलॉजी ऑफ लर्निंग यानी कि अधिगम का विकास एवं मनोविज्ञान, और तीसरा एजुकेशनल टेक्नोलॉजी आईसीटी, शैक्षिक तकनीकी आईसीटी। तो जब फर्स्ट ईयर की ज्ञानोदय लेंगे आपको उसमें बस कॉमन सब्जेक्ट्स मिलेगा, और सेकेंड ईयर की जब ज्ञानोदय लेंगे तो उसमें आपको तीनों सब्जेक्ट्स मिलेंगे। तो वो बच्चे, चाहे आप ग्रुप ए में मत, ग्रुप ए से समझ आ रही बात है, आप चाहे ग्रुप ए में एग्जिस्ट करते हैं चाहे आप ग्रुप बी में एग्जिस्ट करते हैं, आपको पढ़ना है तो आप ज्ञानोदय ले सकते हैं। इसमें चीज़ें विस्तृत करके बताई गई हैं, चीज़ों को एक्सप्लेन करके बताया गया है, और इसमें नंबर्स ऑफ क्वेश्चन बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा कंटेंट है, सवाल ज़्यादा है, तो आप ज्ञानोदय को ले सकते हैं, ठीक है। मैं कहूँगा कि अगर आप टाइम, अगर आपके पास टाइम है, आप सच में टाइम दे सकते हैं पढ़ाई के लिए, आप सच में टाइम दे सकते हैं थोड़ा बहुत भी, तो आप प्लीज़ ज्ञानोदय ही खरीदिएगा, ठीक है। ये ज्ञानोदय हो गई। अब बात करते हैं तीसरी चीज़ की, जो है सीरीज, ठीक है दोस्तों। तो सीरीज की बात करते हैं। अब बात करेंगे सीरीज की, तो सीरीज में मुख्यतः चाहे आप आर के ले लीजिए, चाहे विवेक लीजिए, चाहे आप अवध सीरीज लीजिए, ठीक है, इसमें बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है।
ये क्या है सीरीज, वास्तव में क्या है? ये कुछ नहीं है, आप यकीन माने मुश्किल से 40, 50 से 60 पेजेस की सीरीज है। सोचिए आप पूरा b.Ed कर लेंगे मात्र 60 पेज पढ़ के। वास्तव में ये सीरीज क्या है? ये सीरीज कुछ नहीं है, एग्जाम से एक हफ्ता पहले पढ़ने की चीज़ है, इसके इससे ज़्यादा समय देना ही नहीं है जो। लेकिन हाँ, एक चीज़ और कंफर्म है कि अगर आप सीरीज पढ़ते हैं तो वो सारे क्वेश्चन जो आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं वो यहाँ पे मिल जाएंगे, इससे हटके बहुत ज़्यादा सवाल नहीं आता। इस बात की तो गारंटी है कि आप सीरीज पढ़ लें, चाहे अवध सीरीज पढ़ लें, चाहे आप आरके सीरीज पढ़ लें, या इसके अलावा भी सीरीज पढ़ते हैं ना, तो आपको जो सवाल मिलेगा वो इसी से मिलेगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन अगर आप खुद को सोचिए कि आपने पूरा b.Ed कर लिया, मात्र 80 पेज के पन्ने की एक कॉपी पढ़ी, एक बुक्स पढ़ी और आपका एक सब्जेक्ट कंप्लीट हो गया, तो ये वो चीज़ें हैं, वो लोग जो बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं, जो केवल एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से केवल मार्क्स गेन करना चाहते हैं और उनके पास रियली टाइम नहीं है पढ़ने का, वो लोग ये खरीदें। और हाँ, लेकिन एग्जाम से जस्ट पहले, ठीक है, या फिर अब बाकी इसके तो मैंने पीडीएफ ऑलरेडी शेयर कर रखा है, आप चाहे तो वहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं। तो ये चीज़ें हो गई मुख्यतः इंग्लिश मीडियम वालों के लिए। मोस्टली मैं, मैं भी कम ही वीडियोज़ बनाता हूँ इंग्लिश मीडियम वालों के लिए। इंग्लिश मीडियम वालों के लिए एक गुड न्यूज़ है और एक बैड न्यूज़ है। बैड न्यूज़ ये है, you don't have much options. Uh, if you go with the Gyanodaya, you will get in Hindi only. If you go with the uh, Awadh, Awadh series, you will also get in Hindi only. So the bad news is you don't have a much options. The only option is that is a Surya series. Means if you have to study, if you have to buy any series or any books, that is only Surya series. Yeah, also you can buy the textbook. आप जो टेक्स्ट बुक खरीदेंगे that is available in English. But if you talk about the series and the question bank, Uh, there is only one option, that is the Surya series. So this is the bad news. But the, what is the good news? The good news is you don't need other options. The best ever has been designed any series, that is called a Surya. Surya जिस हिसाब से डिजाइन है ना, कोई भी सीरीज उस हिसाब से डिजाइन नहीं है। इसकी सबसे अच्छी बात क्या है, आप चाहे ज्ञानोदय की बात करें, आप चाहे अवध की बात करें, ठीक है, इसमें यूनिट वाइज क्लासिफाइड नहीं किया गया। इसमें बस लॉन्ग आंसर, विस्तृत उत्तर, विस्तृत उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न, अति लघु उत्तरीय प्रश्न, ऐसे डिवाइड किया गया है। लेकिन सूर्या सीरीज को यूनिट वाइज डिवाइड किया गया कि यूनिट 1 में क्या पढ़ना है, यूनिट 2 में क्या पढ़ना है, यूनिट 3 में क्या पढ़ना है। So English medium students, you don't have to bother, you don't have to worry. Blindly, आंखें बंद करके, you blindly you can buy, that is the Surya series. You don't have to do any research for any books. Blindly you can buy Surya series. This one is the best, best and best for you. Okay, तो इंग्लिश मीडियम वालों की टेंशन खत्म, आप सूर्या सीरीज बाई करें और बस सूर्या सीरीज ही पढ़ें। अब बात करते हैं हिंदी मीडियम वालों की। तो अगर आप बहुत ज़्यादा बिजी हैं, बस एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स लाना है, This one is enough, 40 page का। और इसकी प्राइस भी पता है कितनी थी, बहुत सस्ती होती है, 40 से 50-60 रुपए में मिल जाती है। तो चालीस, बस सोचो b.Ed की अगर सेकेंड ईयर की बात करें तो 3 सब्जेक्ट, फोर थ्री या ट्वेल्व, यानी कि 120 रुपये में आपका खत्म b.Ed second year. तो अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो आप डेफिनेटली सीरीज खरीदिए, अवध सीरीज खरीदिए या फिर आरके सीरीज खरीदिए। आरके सीरीज बहुत अच्छी बुक है, पता है आरके सीरीज ना मैं पर्सनली अगर मुझे खरीदना हो ना, मुझे पढ़ना हो, so instead of Awadh I will buy RK series. RK series मेरी पर्सनल चॉइस है, बाकी it's on, on you. RK और अवध में बहुत डिफरेंस नहीं है, but my personal choice is RK series. बहुत फेमस नहीं है बट मुझे पसंद आया। अवध भी अच्छा है, आप अवध सीरीज खरीद सकते हैं। कब? एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स लाने के लिए और बस थोड़ा पढ़ के ज़्यादा मार्क्स गेन करने के लिए। तो सीरीज तो होना चाहिए, हर एक विद्यार्थी के पास सीरीज होना चाहिए। अब दो चीज़ें रह गई, वो है, अ, ज्ञानोदय और दूसरा है टेक्स्ट बुक। तो टेक्स्ट बुक अगर आपके पास सच में बहुत अच्छा टाइम है, आप सच में टाइम दे सकते हैं, तो आप टेक्स्ट बुक खरीदिए। और टेक्स्ट बुक में कौन सा खरीदना है, दो मुख्य किताबें हैं, अग्रवाल पब्लिकेशंस और R Lal publications. I repeat, Agarwal publication और आर लाल पब्लिकेशन। इन दोनों में अगर मुझे कोई रिकमेंड करना हो तो मैं कहूँगा आप अग्रवाल पब्लिकेशन खरीदिए, कोई शिकायत नहीं रहेगी, बहुत अच्छी बुक है। आप अग्रवाल पब्लिकेशन खरीद सकते हैं अगर आप समय दे सकते हैं तो। अगर याद रखिए 99% लोग समय दे नहीं पाते हैं खरीदने के बाद। और हाँ, अगर आप सच में पढ़ना चाहते हैं, थोड़ा टाइम दे सकते हैं और बहुत ज़्यादा पैसा नहीं खर्च करना चाहते हैं, then blindly go with the Gyanodaya, ठीक है, ज्ञानोदय खरीदिए। तो द बेस्ट थिंग इज, अगर आपके पास 3 महीने से ज़्यादा टाइम है तो ज्ञानोदय खरीद लीजिए, और ज्ञानोदय के साथ साथ जब एग्जाम आएगा तो एक सीरीज खरीद लीजिएगा। ये हो गया क्लियर, ठीक है। और आप बहुत अच्छा पढ़ना है, पढ़ाना है एंड सो मेनी थिंग्स, आपके पास इनफ टाइम है तो आप टेक्स्ट बुक खरीदिए। सो ये हो गई टोटल किताब की बातें। और इंग्लिश मीडियम वालों के लिए द ओनली ऑप्शन या फिर बेस्ट ऑप्शन है, that is what Surya series खरीदिए। हाँ हाँ, एक चीज़, एक चीज़, एक चीज़, द मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपसे कहना भूल गया, वो क्या है? अगर मैं कहूँ इन सारी किताबों को छोड़ दीजिए, इन सारी किताबों के अलावा भी आप अच्छे मार्क्स पा सकते हैं। और वो एक ऐसी चीज़ है ना, वो सारी किताबों पे भारी पड़ती है। वो क्या है, कैन यू गेस वो क्या है? वो है यूनिवर्सिटी का सिलेबस। जो यूनिवर्सिटी ने आपको सिलेबस दिया है, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जो b.Ed फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का सिलेबस है, अगर वहाँ नहीं है तो मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, आपको लिंक दे दूंगा, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। यकीन मानिए आप इन सारी किताबों को एक तरफ रख दीजिए और वो सिलेबस का दो पन्ना एक तरफ, वो सिलेबस का पन्ना आपके पास होना ही चाहिए। उसमें करना क्या है, उसकी पॉइंट्स देखिए, उसकी टॉपिक देखिए, और केवल यूट्यूब और गूगल पे सर्च करके पढ़ लेंगे ना तो भी आप अच्छे मार्क्स पा सकते हैं और आप अच्छे से चीज़ों को समझ सकते हैं। तो इन सारी किताबों से पहले आपके पास सिलेबस होना चाहिए।
उम्मीद है आप सबके पास b.Ed फर्स्ट ईयर और b.Ed second year की सिलेबस होगी, और अगर सिलेबस नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से डाउनलोड करिए, या फिर टेलीग्राम पे आइए, मैं वहाँ दूंगा। और सिलेबस तो आपके पास होना ही चाहिए, ठीक है, सिलेबस होना चाहिए, उसमें दिखेगा कि फर्स्ट यूनिट में कौन कौन सा पॉइंट पढ़ना है, सेकंड में कौन कौन सा पॉइंट पढ़ना है, पूरे सब्जेक्ट्स में आपको क्या पढ़ना है, तो सिलेबस तो होना ही चाहिए, ठीक है। तो सब और इस हिसाब से तैयारी करिए, आप देखेंगे बहुत अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, आप देखेंगे बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी, आप देखेंगे आपको मज़ा आ जाएगा b.Ed करने में। बाकी मेरा कॉन्ट्रीब्यूशन कैसा लगा, ये हेल्पफुल रहा वीडियो कि नहीं रहा, आप कमेंट में बता सकते हैं। और हाँ, जो सीनियर बच्चे हैं जिनके पास एक्सपीरियंस है, वो प्लीज़ आने वाले बच्चों को आप रिकमेंड कर सकते हैं, आप बता सकते हैं कि इनमें से कौन सा बुक सही है, टेक्स्ट बुक खरीदना सही है, ज्ञानोदय खरीदना सही है, अवध सीरीज खरीदना सही, सही है, सूर्या तो सही है ही इंग्लिश वालों के लिए, या विवेक सीरीज, एक विवेक सीरीज भी आती है, या फिर आर के सीरीज। आपने क्या पढ़ा था, आपके हिसाब से कौन सा बेस्ट है, कमेंट में बताइए, रिकमेंड करिए, ताकि आने वाले बच्चों के लिए फ़ायदा हो। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है मेरी मेहनत अच्छी होगी, बिल्कुल अच्छी होगी, आप सब बहुत अच्छा पसंद कर रहे हैं। और मेरे पास कुछ गुड न्यूज़ भी है शेयर करने के लिए, वो गुड न्यूज़ मैं दूसरे वीडियो में शेयर करूंगा। बाय द वे, आप सबका बहुत शुक्रिया for your love, supports and for your response. You guys are awesome, awesome student you guys are, ठीक है। तो मुझे बहुत खुशी होती है आप सबके साथ चीज़ें शेयर करके। उम्मीद है दोस्तों ये चीज़ें भी पसंद आई होगी, ये वीडियो भी पसंद आई होगी और आपका टेंशन कम हुआ होगा किताब को सेलेक्ट करने में। सो, चीज़ें समझ में आई हो तो कमेंट बॉक्स में बताइए, फीडबैक दीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का, वहाँ से आप जुड़ सकते हैं, एक दूसरे से बातें कर सकते हैं और कोई भी सुझाव मशवरा आप वहाँ दे सकते हैं, कमेंट बॉक्स में भी दे सकते हैं। बाकी इस वीडियो में इतना ही, देखते रहिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना खूब ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।